बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जी, मैं हूं Iqra tariq. तो कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार soft and spongy carrot cake, जो कि बहुत ही उम्दा बनता है, जिसे बनाकर आप लोग एज अ स्टोर भी कर सकते हैं। इसे आप लोग अवन without oven दोनों तरीक़ों से बेक कर सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे इस मज़ेदार ज़बरदस्त से केक को, वो भी घर पर। तो चलिए आइए करते हैं इस मज़ेदार से केक को बनाना शुरू। सबसे पहले आप लोगों ने एक बाउल लेना है, इसमें आप लोगों ने ऐड करना है पहला इंग्रेडिएंट तीन अदद अंडे, थ्री एग इसमें ऐड करिएगा, जो कि अगर फ्रिज में हो तो बाहर रख दीजिए, क्योंकि अंडे रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। अगर बाहर से लेकर आएँ तो इसे आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अब आप लोगों ने बीटर से इसे इतना बीट करना है कि ये वॉल्यूम में डबल हो जाए। अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप लोग विस्क या फिर ब्लेंडर में भी कर सकते हैं, जिसमें जूस बनाते हैं उस जग में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने अंडों को अच्छे से बीट करना है, वॉल्यूम में डबल करना है, इसी से हमारा केक बहुत अच्छे से फूलता है। अब आप लोगों ने पौना कप चीनी यानी कि शुगर पाउडर लेना है। एक कप के तीन हिस्से चीनी, एक चौथा हिस्सा आप लोगों ने इसमें से निकाल देना है। तो इस तरीके से आप लोगों ने इसमें जो कि मीठा परफेक्ट रहेगा इसे भी ऐड करके आप लोगों ने बीट करना है। अब बारी आती है इसमें ऑयल ऐड करने की। वन बाय थ्री कप इसमें ऑयल ऐड करेंगे, जो कि किसी भी खाने में यूज़ ना हुआ हो वो वाला आपने ऑयल यूज़ करना है विदाउट एनी स्मेल के। वन बाय थ्री कप इसमें हमने ऑयल ऐड कर दिया। इसे भी बीटर से टू थ्री मिनट हम लोग बीट करेंगे। अंडों को, चीनी को, ऑयल को, तीनों चीज़ों को बीट करना होता है। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है। अगर से बीटर नहीं है तो अगेन बता रही हूँ, ब्लेंडर में आप लोग ये स्टेप कर सकते हैं। सो बीटर का काम हुआ जाता है जी ख़त्म। अब बताते हैं आपको नेक्स्ट आप लोगों ने क्या करना है। सो यहाँ पर देखिए इस मिक्सचर को करते हैं साइड पर, चलते हैं ड्राई इंग्रेडिएंट की तरफ। सो यहाँ पर आप लोगों ने एक चमकती दमकती साफ़ सुथरी सी प्लेट लेनी है। अब इसमें पहला इंग्रेडिएंट एक कप इसमें आपने भरकर मैदा ऐड करना है और अब आप लोगों ने एक टीस्पून बेकिंग पाउडर ऐड करना है, not baking soda, baking powder. अब इसमें वन बाय फोर टी स्पून इसमें तीन से चार चुटकी बेकिंग सोडा ऐड करना है और एक चुटकी आप लोगों ने इसमें साल्ट यानी कि नमक ऐड करना है, जो कि केक को बैलेंस रखेगा। इस चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके करते हैं साइड पर। सो आप लोगों ने मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा इस तरीके से दो या तीन चम्मच मैदा ऐड करना है और इसे अच्छे से आप लोग मिक्स करते जाइएगा। बहुत ज़्यादा एकदम से मैदा कभी भी ऐड नहीं करना है आप लोगों ने। अगर परफेक्टली केक बनाना चाहते हैं, आपका केक अच्छे से फूले, राइज हो, और इस तरीके से आप लोग थोड़ा थोड़ा करके इसको जो है मिक्स करते जाइएगा मैदा ऐड करते हुए। तो यहाँ पर देखिए अब जो है बैटर का टेक्सचर बहुत ज़्यादा थिक है। अभी आप लोगों ने इसमें four to five tablespoon दूध यानी कि मिल्क ऐड करना है। थोड़ा सा इसमें वनीला एसेंस ऐड करेंगे, जिससे हमारे केक में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी। एक कप इसमें ग्रेट की हुई, मतलब कि ग्रेट की हुई गाजर ऐड कर देंगे, यानी कि कैरेट पूरा एक कप इसमें ऐड करना है। तो देखिए इस तरीके से आपने मिक्स करनी है। आधा कप और ग्रेट करके आपने रख लेनी है। ये वाली मैंने की थी बड़ी साइड से ग्रेट, और आप लोगों ने जो इसके एंड पर गार्निशिंग करनी है गाजर की, वो आप लोगों ने मोटे साइड से ग्रेट करके रखनी है आधा कप। वो किस पॉइंट पर यूज़ करेंगे आपकी बहन आपको बताएगी। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। कर दिया तो आपका करती हूँ बहुत ज़्यादा शुक्रिया।
तो यहाँ पर देखिए अब हम लेंगे मोल्ड जिसमें हमने केक बेक करना है। मोल्ड को अच्छे से ऑयल ग्रीस करिए, मैदा स्प्रिंकल करिए, अच्छे से डस्ट कीजिए, एक्स्ट्रा मैदा आप लोग निकाल दीजिए। तो विदाउट बटर पेपर के आप लोग केक को बेक कर सकते हैं इस मोल्ड में। सो, यहाँ पर देखिए सारे बैटर को इस तरीके से इस मोल्ड में हमने ऐड कर देना है। अगर आप अवन में बनाएंगे तो 150 डिग्री सेल्सियस पे 10 मिनट के पहले अवन को गर्म करना है, फिर इसे पूरे 30 मिनट के लिए अवन में बेक करना है। पतीला में बनाएंगे तो पतीला को 10 मिनट के लिए आप लोगों ने गर्म करना है, फ्लेम को बिल्कुल लो करना है और 40 से 45 मिनट में आपका ये केक बेक जो है पतीला में हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मोटे साइड से ग्रेट की हुई गाजर को इस तरीके से आधा कप ऐड कर देनी, इसके ऊपर अच्छे से गार्निशिंग कर देना है। और अब हम इसे चलिए बेक करते हैं और मिलते हैं इस मज़ेदार से केक को बेक करने के बाद। चलिए फिर तो लीजिए हमारा केक बहुत अच्छे से बेक हो गया। आप लोगों ने जब इसे अवन से निकालना है, मोल्ड को अच्छे से ठंडा होने देना है। उसके बाद आप लोगों ने नाइफ को साइडों से इंसर्ट करना है इस तरीके से ताकि केक हमारा अलहदा हो जाए। तो यहाँ पर देखिए विदाउट बटर पेपर के भी बहुत अच्छा बन जाता है, बट आप लोगों ने एक्स्ट्रा जो मैदा इसके नीचे होता है नाइफ से इस तरीके से आप लोगों ने उतार लेना है और केक आपका ईजीली जो है बेक हो जाता है इस तरीके से विदाउट बटर पेपर के। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह तैयार है हमारा मज़ेदार ज़बरदस्त carrot cake. आप लोग इसे बनाकर एक वीक तक स्टोर भी कर सकते हो, बहुत ही मज़े का बनेगा। इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही स्पॉन्जी होगा, कहीं से भी कच्चा नहीं होगा, कहीं से भी बैठेगा नहीं, बहुत ही आला बनेगा। तो यहाँ पर ये देखिए इसके पीस इस तरीके से आप लोग करके रख सकते हैं। एज इसे आप लोग टी टाइम में इंजॉय करिए, बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, सभी को बेहद ही ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। कमेंट में मुझे अपनी मनपसंद रेसिपी बताया करें ताकि मैं नेक्स्ट आने वाली वीडियो में आप लोगों की मनपसंद रेसिपी को आपके साथ शेयर कर सकूँ। सो यहाँ पर देखिए केक हमारा एकदम रेडी है। आप लोग इसे इस तरीके से पीसेस करके फ्रिज में इजीली एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। इसका टेस्ट फ्लेवर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। रखिएगा मुझे अपनी दुआ में ज़रूर से शामिल, रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, सभी को ये केक बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।